जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर आपको यहाँ पर डॉक्टर बच्चन सिंह से संबंधित। तो आपके लिए वीडियो पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड कर लें, जहाँ पर हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत ही कम दामों में यहाँ पर उपलब्ध है। तो आपको सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी में लग जाना है। तो चलिए देखते हैं डॉक्टर बच्चन सिंह से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि डॉक्टर बच्चन सिंह का जन्म कब हुआ था। इनका जन्म बताना है, डॉक्टर बच्चन सिंह का जन्म कब हुआ था। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर एक है और एक का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी, यानी कि 1919 में। 2 जुलाई 1919 जौनपुर में इनका जन्म हुआ था। विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो पूछा डॉक्टर बच्चन सिंह मुख्य रूप से हैं आलोचक हैं, उपन्यासकार हैं, नाटककार हैं या ये पत्रकार माने जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर अपना यहाँ पर दो है, महत्वपूर्ण है और डॉक्टर बच्चन से हैं मुख्य रूप से साहित्यकार हैं, आलोचक साहित्यकार माने जाते हैं। तो विकल्प नंबर आपका ए जो है आपका राइट आंसर होगा। डॉक्टर बच्चन सिंह का जन्म कहाँ पर हुआ था ये आपके लिए बताना है। तो अब भी हमने आपके लिए बताया था, क्या बताया था कि डॉक्टर बच्चन सिंह का जन्म हुआ कहाँ पर हुआ, तो बिल्कुल सही राइट आंसर बताया है कि विकल्प नंबर एक सही आंसर है, भदवार गांव जौनपुर उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर बच्चन सिंह ने किस पत्रिका का एक दशक तक अवैतनिक संपादन किया है? वह कौन सी पत्रिका है? हंस, आलोचना, नागरी प्रचारणी या निकष? तो डॉक्टर बच्चन सिंह ने किस पत्रिका का एक दशक तक अवैतनिक संपादन किया है? तो नागरी प्रचारणी विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। डॉक्टर बच्चन सिंह का एकमात्र कहानी संग्रह माना जाता है कई चेहरों के बाद एक और अश्वत्थामा, जंगल में आग, मोहल्ले का रावण। तो यहाँ पर पूछा डॉक्टर बच्चन सिंह का एकमात्र कहानी संग्रह माना जाता है तो कौन सा माना जाता है? तो आपका राइट आंसर होगा कई चेहरों के बाद, ये जो है विकल्प नंबर एक जो है आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छह पूछा है, इनमें से कौन सा उपन्यास डॉक्टर बच्चन सिंह का नहीं है? लहरें और कगार या फिर एक और कुंती, कुंती या पांचाली, ये आपके चार विकल्प हैं। कौन सा उपन्यास डॉक्टर बच्चन सिंह का नहीं है? नहीं पूछा है क्वेश्चन नंबर छः में, और छः का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, बी यानी कि एक और कुंती आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात क्या पूछा है तो देखिए ये रहा कि हिन्दी साहित्य का दूसरा इतिहास के रचनाकार कौन माने जाते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। हिन्दी साहित्य का दूसरा इतिहास के रचनाकार माने जाते हैं तो बिल्कुल सही राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर है आपका डॉक्टर बच्चन सिंह, विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। इनमें से कौन सी आलोचना डॉक्टर बच्चन सिंह की नहीं है? नए साहित्य का तर्कशास्त्र, बिहारी का नया मूल्यांकन, आचार्य शुक्ल का इतिहास पढ़ते हुए, आधुनिक हिंदी आलोचना के बीज शब्द। इनमें से कौन सा, कौन सी आलोचना डॉक्टर बच्चन सिंह की नहीं है? नए साहित्य का तर्कशास्त्र, ये जो विकल्प नंबर एक है वह आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर नौ पूछा है, डॉक्टर बच्चन सिंह का हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास कब प्रकाशित हुआ था, ये आपको बताना है। तो बताइए क्या है राइट आंसर आपका। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका सही आंसर है उन्नीस सौ छियानवे, विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका दस पूछा, आधुनिक हिंदी आलोचना के बीज शब्द नामक आलोचना का प्रकाशन कब हुआ? क्वेश्चन नंबर दस है, महत्वपूर्ण है। आधुनिक हिंदी आलोचना के बीज शब्द नामक आलोचना का प्रकाशन कब हुआ? तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर बी, यानी कि उन्नीस सौ तिरासी आपका राइट आंसर होगा। उन्नीस सौ तिरासी राइट आंसर है, बिल्कुल सही। डॉक्टर बच्चन सिंह का निधन कब हुआ? क्वेश्चन नंबर ग्यारह है और ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। डॉक्टर बच्चन सिंह का निधन पूछा है कब हुआ, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, यानी कि पाँच अप्रैल दो हज़ार आठ को इनका निधन हो गया था। जन्म इनका दो जुलाई उन्नीस सौ उन्नीस उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले के भदवार ग्राम में इनका जन्म हुआ था डॉक्टर बच्चन सिंह का। तो इस प्रकार यहाँ पर अपन ने देखे डॉक्टर बच्चन सिंह जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। कैसा लगा वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड कीजिए, जहां पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज और हिंदी साहित्य की ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज सप्ताह में दो दिन फ्री करवाई जाती है, तो इससे भी अवश्य जुड़ें। आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है सेल्फ स्टडी क्लासेस और आपको अपनी तैयारी में लग जाना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सरसा पब्लिकेशन का माला वस्तुनिष्ठ प्रश्न की ये बुक है। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।